आमाधी पार्टी के दिल्ली के दो विधायकों पर आरोप लगे कि वो दिल्ली के मॉडल टाउन विधान सभा के कमला नगर वार्ड का टिकेट, MCD चुनाव का टिकेट पैसे लेकर बेचने की कोशिश कर रहे थे इस बारे में ACB ने, Anti-Corruption Branch ने एक मामला दर्ज किया, तीन लोगों को गिरफतार किया और दो विधायकों में से एक विधायक अखिलेश पती त्रिपार्थी को पूछताज के लिए बुलाया तो जब Anti-Corruption Branch के इस दफतर में अखिलेश पती त्रिपार्थी पहुँचे तो इस पूरे मामले के बाद वो पहली बार मीडिया के सामने आए और उनने इस बार से इंकार किया जो ACB दावा कर रही है कि जो ओम सिंग गिरफतार इस मामले में एक हुआ है वो अखिलेश पती कि में आपके साहरे बताई जा रहे हैं इसके किला रही है सब इसेकर कार रहे हैं उससे सब्स्क्रेश करते हैं केश जिसमें डार्यक्टर लेवल के गाधिकारी के उनको पोर्स करके उनको ब्रेकमाइड करने का काम कर राता और उसका देख्ति जो अपने भाई वति जो चाकू से मारता है उसका केस दर्ग है और लोगों को कंशन दश्यों लोगों को जो है जिस व्यक्तिन है, रेप के केसे लोगों को जुटा रोप लगाने का आदत है इस था, तो ऐसे लोगों के खिलाब बोलना वाजिक में समस्ता है, लेकिन ये वैसे बहता हूं कि कानून अपना काम कर रही है, अगर इस तरीके का अगर कुभी चुनाव चल रहा है, चुनाव के अगर और नहीं के एड़र्स है, और आपका जो एड़र्स है, वो लिखा हुआ है, और आपके साले है, आप बताइए, आप बताइए न, आप खंडन करते हैं, कैसे रिष्टतर हो गों है, सिंह है, सर, सिव संकर पांडे के बारे में बोला गया कि आप अपने हैं अगिलेश मीडिया से बात करते हुए अखिलेश त्रिपाथी अपना ज्यादा समय जिस शक्स के उपर आरोप लगाते हुए बोल रहे हैं वो है गोपाल खारी जो इस मामले में शिकायत करता है जिनोंने एसीबी में ये शिकायत दर्च करवाई के मुझसे मॉडल टाउन विधान सभा के कमला नकर वार्ड का टिकट देने के बदले में 90 लाख रुपे की रिश्वत मांगी गई और 35 लाख रुपे मैंने अखिलेश त्रिपाथी को दिये 20 लाख रुपे मैंने राजेश गुपता को दिये ये दोनों ही आमाधी पार्टी के विधायक हैं तो ये अखिलेश त्रि दावा किया कि मैंने दे दिये थे 35 लाख रुपे अकलेश त्रिपार्टी को देने का दावा किया और 20 लाख रुपे राजेश गुपता को देने का दावा किया जिसमें 33 लाख रुपे की जो है रिकवरी की बात जो है एसीबी ने कही है तो जब पूछा गया गोपाल खार कि लिए यह द्रिवाद है कि अगर जो भी फजरोगा एसी बी जाज करेंगे इसको करना जेला सबस्क्रा दिला लाएद था मैं और चाज्थ का विशह मैं एसी बेंगें गाना दे दीजिए आप जो भी जो बीड़ीड आप सकते सर्फस्नला ह्टे लाइड है कंप्लेंट के बारे में इन लोगों ने परेशर करके में से पैसे मांगे रहे हैं किसे की रोले कि पैसे देऊ जब तुमारी टिकेट होगे नहीं हदर नहीं होगी अब पैसे देए उनको 35 लाग पर एक दिमें दोनों पैसे का दिये तक है अब कि अब करी अब पैसे आपने कब दिये थे दो दिन पहले अब कुछ पैसे आपको वापेस भी मिले हैं कितने मिले हैं और अभी कितना आमाउंट रेमेनिंग हैं इस मामले के भी जाच चल रही है जाच ने जो होगा वो तो रिपोर्ट होगा ही लेकिन चर्चा यह चल रही है कि जो जो ACB इस मामले में कारवाई कर रही है, जिसमें ये केस दर्ज हुआ, जिसने जाल बिचाया और तीन लोगों को गिरफतार किया, और अब पूछताज भी आगे इस मामले में कर रही है, क्या ये जो मामला है उसके जिरू डिक्शन में आता है या नहीं, क्योंकि ACB जो है वो दिल्ली सरकार के जो विभाग होते हैं, चाहे वो LG के अंडरा रहे हों, चाहे दिल्ली सरकार के अंडरा रहे हों, उसके जो अधिकारी हैं या उससे जुड़े जो काम हैं, उसके उसमें कहीं करफशन तो नहीं हो रहा, उससे जुड़े मामलों में ACB कारवाई करती है, लेकिन इस मामले में कहीं पर भी सरकार का कोई department या सरकार involve नहीं है, केवल आमादी party के दो विधायक हैं और दूसर जो शिकायद करता है वो भी आमादी party का कारे करता ही बताया जाता है, तो ऐसे में सरकार इसमें कहीं इन्वाल्व नहीं है, तो चर्चा यह चल रही है, कि क्या इस मा मामला टिक पाएगा ठहर पाएगा या नहीं चल पाएगा या फिर कोड यह कहेगी कि आप जो है जो दूसरी एजनसी है जो संबंदी एजनसी है जिसके तहरती आता हो आप उसको ट्रांसफर कर दिए क्योंकि 33 लाग की जो रिकवरी एसी भी दिखा रही है वो इस मामले में ए एक बहुत बड़ी बात है दिली से अपने कैमरा सयोगी कानल पत्रा के साथ मैं शरच चर्मा एंडिडी मीडिया